हेलो बच्चों नमस्कार, मैं हूं नारायण पटेल आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा, जो सेट का पेपर होता है जिसमें गणित के बीस प्रश्न आते हैं। ये बीस प्रश्न काफी कठिन प्रश्न होते हैं, आखिर हम इनको कैसे हल करें, इन्हें आप हम छोड़ नहीं सकते। तीन चार सालों से मैं प्रतिवर्ष मेरिट आपकी बढ़ती जा रही है। तो दो हज़ार चौबीस में कैसा पेपर आया था, उसके कैसे प्रश्न थे और उन्हें आप किस तरीके से हल कर सकते हो। यदि आप इन पूरी मैथ पढ़ना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करेंगे तो हम सारे प्रश्नों के लिए आपको जो है एक अध्ययनवार यानी लेसनवार आपको एक स्टडी करा दूंगा, जिससे आप इस परीक्षा को बहुत आसानी से पास कर सकते हो, लेकिन आपको कमेंट करना रहेगा। तो आइए देखता हूँ दो हज़ार चौबीस का प्रश्न कैसे आए थे। देखिए यहाँ पर पहला ही प्रश्न आया था, दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र, यानी ये केंद्र है आपका यहाँ पे दिखाया जा रहा है, और पी क्यू आर यानी ये वाला क्वेश्चन पी क्यू आर यानी सत्तर अंश का है, तो पी एस आर यानी इस एंगल की बात बच्चों की जा रही है। तो इसके लिए देखिए आप एक थ्योरम हम लोग जानते हैं कि जो कोई भी हमारा एक वृत्त होता है, ये मान लो वृत्त है, उसका कोई भी अगर हम चाप बच्चों ले लेते हैं, मान लो ये कोई हमने चाप ले लिया, इसके द्वारा केंद्र पर बना कोण और जो शेष से बच गई है ये वाली परिधि, इस पर जो बना हुआ कोण होगा उसका दूना होता है। अगर ये एक्स है बच्चों तो ये टू एक्स होता है। तो आप इस और एक दूसरी चीज यहां पर भी याद रखिए, अगर आपने ये वाली परिधि ली है और अगर आप ये वाली परिधि लेना चाहते हैं नीचे, मैं इसका कलर चेंज करके आपको बताता हूं जिससे आप कभी भूलेंगे नहीं, ये तो इसके द्वारा ये बाहर की ओर एंगल बन रहा है तो इस पर ये कोण बनेगा। तो ठीक वही थ्योरम यहाँ पर भी लागू होती है। अगर ये एक्स है तो यहाँ पर ये टू एक्स होगा, ये इसी का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। तो देखिए बच्चों आपको ये दिया गया सत्तर। अब आप देखिए यहाँ पे ये वाला जो प्रश्न है आपको बहुत आसानी से देखेंगे, ये आपका सत्तर दिया है तो ये कोण आपका हो जाएगा एक सौ चालीस अंश। जब बच्चों ये एक सौ चालीस अंश हो गया तो अब आप यहां से देखोगे ये बाहर वाला कोण यानी केंद्र पर कोण कितना बनता है तीन सौ साठ अंश का, उसमें से एक सौ चालीस आप घटा लोगे दो सौ बीस बनेगा। तो ये ऊपर वाला कोण दो सौ बीस है और दो सौ बीस का आधा कितना होगा, ये वाला यानी एक सौ दस। तो यहां से ऑप्शन आपका तीसरा वाला सही होगा। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करता हूं, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का माध्य, यानी एक से लेकर के दस तक की संख्याओं को अगर आप जोड़ें तो चूंकि माध्य का फार्मूला ही होता है माध्य बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो एक से दस तक का जोड़ करना है और दस से भाग कर देना है। तो इसके लिए सूत्र होता है बच्चों n plus one by two, यानी प्रथम n संख्याओं का माध्य, माध्य का अगर आप फार्मूला लगा दोगे तो हो जाएगा n plus one by two, जहां पर n अंतिम संख्या होती है यानी एक से ही होना चाहिए, तो दस प्लस वन बाई टू ये आ जाएगा बच्चों ग्यारह बटे दो। तो इसको जब हल कर लोगे तो आ जाएगा फाइव पॉइंट फाइव, जो कि आपका ऑप्शन यहाँ पर देखिए दूसरा वाला बिल्कुल सही है। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करूं, मूल यानी इसके रूट्स पूछ रहा है, रूट्स का मतलब हल। हल कैसे निकालते हैं बच्चों, किसी भी दी गई जो भी हमारा समीकरण होता है उसको हल करना रहता है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न दिया गया है आपके पास आ, सेवन, यहाँ पर आप देखेंगे सेवन माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक्स प्लस वन। अब आप क्या करोगे बच्चों, यहाँ से एक्स स्क्वायर मैं इसको इस साइड में दोनों लिया जा रहा हूँ तो हो जाएगा x square plus x plus one, पहले से ही लिखा माइनस का सेवन इक्वल टू जीरो, तभी बन जाएगा x square plus x minus six equal to zero. अब यहाँ पर ये त्रिपदी हो गया। अब छः के ऐसे दो गुणनखंड बच्चों करने हैं जिसको घटाने से एक बचे, तो हो गया तीन दूनी छः और तीन में से अगर दो घटाता हूं तो एक बचता है, तो हो जाएगा x square plus three x minus two x minus six equal to zero. तो यहाँ पर हम कॉमन करेंगे x बच्चों, तो x plus three, यहाँ माइनस टू कॉमन हो जाएगा, ये भी हमारा x plus three बनेगा इक्वल टू जीरो। तो आप अब कर क्या सकते हो, यहाँ पर ये हो गया हमारा x plus three और x minus two, इसका मतलब इन दोनों को जब जीरो के बराबर करोगे तो जो x की बच्चों वैल्यू है वो आ जाएगी आपकी माइनस थ्री और दो। तो जहाँ पर माइनस थ्री और दो, यहाँ पर दूसरा वाला, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा वाला हमारा है ये देखिए, आ, ये वाला दूसरा वाला ऑप्शन ये ये वाला आपका सही है और इसको हम यहाँ से आंसर के रूप में बच्चों चूज कर लेंगे। अगला प्रश्न है x minus one into x minus two into x square minus nine x plus fourteen upon x minus seven into x square minus three x plus two का मान क्या होगा। यानी आपके पास यहाँ पर ये जो दो पद दिए गए इनके आपको गुणनखंड करके इसको केवल सरल करना है। तो देखिए जो मैंने त्रिपदी गुणनखंड जैसे कि पिछले में आपको बताए थे ठीक उसी प्रकार से आप इसके गुणनखंड अगर आप करना चाहें तो बहुत आसानी से कर सकते हो। चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर ये ले लेता हूँ आपका चलिए एक्स स्क्वायर और minus nine x plus fourteen. अब चौदह कैसे दो गुणनखंड करने जिसका जोड़ नौ हो तो सात दूनी चौदह होता, तो x square minus seven x minus two x plus fourteen बच्चों। तो आप यहाँ से कॉमन करोगे तो ये आ जाएगा, x common करोगे तो x minus seven minus का टू कॉमन करोगे x minus seven, तो ये इसके गुणनखंड बन जाएंगे x minus two और x minus seven. थोड़ा लिखने में दिक्कत है। और अगला है आपके पास ये x square minus three x और प्लस टू। जब आप इसको दो एक कम दो करें, दो और एक तीन, तो इसके जब गुणनखंड करोगे ये आ जाएंगे x minus two और x minus one बच्चों। अब आप इसमें जब पुट अप कर दोगे तो जैसे ही इसको आप पुट अप करोगे तो पहले से ही हमारे पास देखिए x minus one और x minus two दिया गया था, और यहाँ पर आप ऊपर x minus two और x minus seven लिख दोगे, नीचे x minus seven पहले से लिखा हुआ है और उसके गुणनखंड x minus two और ये x minus one करोगे। यहाँ से जब आप देखिए ये और ये आपका कट जाएगा, ये और आपका ये सेवन वाला कट जाएगा यहीं से, और आपका एक ये x minus one और ये भी आपका कट जाएगा, तो केवल और केवल आपके पास x minus two बचेगा, यानी यहाँ पर x minus two आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ से आप आंसर के रूप में x minus two यानी दूसरे वाले को चूज आप कर लोगे। अगला देखिए आपके पास घनमूल पूछा जा रहा है। घनमूल काफी आसान प्रश्न होता है। यहाँ पर एक सौ पच्चीस में आप गुणनखंड कैसे कर सकते हो, तो ये माइनस पाँच इंटू माइनस पाँच इंटू माइनस पाँच। अब आप सत माइनस दो सौ कितना दिया गया है आपका। अब पहली बात तो माइनस माइनस देखिए प्लस हो जाएगा, लेकिन मैंने अब लिख दिया है। तो अब ये कितना होता है, माइनस चौदह इंटू माइनस चौदह इंटू माइनस चौदह। अब आप छोड़ इसको छोटा करके चौदह को दो इंटू सात भी लिख सकते हो। तो इसके हिसाब से अगर आप इसका एल सी एम लोगे, सॉरी इसका जब घनमूल लोगे तो ये आपका आ जाएगा एक जोड़ा ये एक जोड़ा ये, तो माइनस का पाँच इंटू माइनस का चौदह, तो चौदह पंचे हो जाएगा सत्तर और माइनस माइनस प्लस। तो इसका मतलब इसका जो आंसर के रूप में आप देखोगे वो आपका सेवेंटी यहाँ से बच्चों निकल के आ जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि x square plus one upon x square equal to six तो x cube minus one upon x cube की वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहले बच्चों मैं आपको बता दूं, इसमें हम सबसे पहले फाइंड करेंगे, निकालेंगे x minus one upon x की वैल्यू क्या होगी। दूसरा इसमें हमको a minus B का होल क्यूब आना चाहिए, जिसका फार्मूला होता है a cube minus b cube minus three a b into a minus b. अगर आप ये फार्मूला और इसकी वैल्यू निकालना जानते हैं तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। इसकी मैं ट्रिक्स भी बताऊंगा, लेकिन अभी आज आपको मैं हल ही करा रहा हूं। तो देखिए सबसे पहले हम करेंगे क्या, इसमें आपको लिख लेंगे x square plus one upon x square equal to six. इसमें हम दो इधर जोड़ देंगे और दो सॉरी इधर दो घटा देंगे और दो हम इधर घटा देंगे, तो ये हमारा बन जाएगा x minus one upon x का whole square equal to four. तो यहाँ से x minus one upon x equal to under root four equal to two आ जाएगा। तो x minus one upon x की वैल्यू बच्चों दो हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, सीधे सीधे यहाँ पर x minus one upon x का इसको क्यूब कर देंगे। चूंकि x minus one upon x equal to two आया था, दोनों तरफ हम क्यूब कर देंगे, इसमें लगा देंगे a minus B का होल क्यूब का फार्मूला, तो ये हमारे पास आ जाएगा x cube minus one upon x cube यानी a cube minus b cube minus three a b यानी x into one upon x into x minus one upon x equal to दो दूनी चार दूनी आठ। अब आप इसको हल करेंगे तो आ जाएगा x minus one upon x cube minus three x x cut जाएगा। चूंकि x minus one upon x की वैल्यू अभी अभी मैंने दो निकाली थी इक्वल टू एट, तो ये हो जाएगा x square minus one upon x cube sorry cube equal to ये आठ और प्लस तीन दूनी छः, तो यानी ये हो जाएगा चौदह। इसका मतलब इसकी वैल्यू आएगी बच्चों चौदह, जो कि आप यहाँ से ऑप्शन तीन में देख सकते हैं। अगला प्रश्न है संख्या आठ बटे तीन प्लस अंडर रूट सेवन कैसा होगा। ये सभी को आपको ये प्रगुण है, देखिए कोई इसमें आपको लगाना नहीं कि एक अगर ये जो आठ बटे आपकी तीन दी गई है और ये रूट सेवन ये है परिमेय और ये है अपरिमेय, तो जब कभी आप परिमेय और अपरिमेय को जोड़ते हैं तो सदैव आप इससे अपरिमेय ही मिलता है, अपरिमेय, ठीक है। तो यहां से ये अपरिमेय संख्या बन जाएगी, यानी ऑप्शन तीन वाले को हम लोग चूज कर लेंगे। अगला प्रश्न आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है। दिया गया है कि एक वर्ग का क्षेत्रफल, एक वर्ग का क्षेत्रफल एक वृत्त के क्षेत्रफल का एक चौथाई है, तो वर्ग की भुजा और वृत्त का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। अब बच्चों यहां पर आप देखिए ये कहे क्या रहा है, पहले उसकी हम बात कर लेते हैं। तो हम यहां पर मान लो ये हमारा वर्ग है, ये हमारा वर्ग है और इधर ये वृत्त है। तो कह रहा है कि जो वृत्त है दिया गया एक वर्ग का क्षेत्र वृत्त के क्षेत्रफल का एक चौथाई है, तो अगर हम वृत्त का क्षेत्रफल दोनों वाले क्षेत्रफल लिखे हैं एक बटे चार कर दें तो आप यहाँ से निकाल लोगे। अगर आप यानी ये ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, यानी ये वर्ग है। अब आप इसको देखिए चार से गुणा कर लो तो चार यानी चार वर्गों का क्षेत्रफल बराबर एक वृत्त के बराबर बच्चों हो जाएगा। अगर मैं वर्ग का क्षेत्रफल सभी को मालूम है भुजा और उसकी होती त्रिज्या, तो वही भुजा पूछ रहा, तो यहाँ पर चार इंटू वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, तो भुजा स्क्वायर बराबर वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। अब आपसे पूछा जा रहा है यानी भुजा बटे ये त्रिज्या इधर ले आओ, आर स्क्वायर भुजा स्क्वायर इधर ले जाओ, तो यहाँ क्या बचेगा पाई बटे बच्चों चार। अब आप क्या करोगे यहाँ पर बहुत आसानी से दोनों का हम चूंकि ये भी वर्ग है ये भी वर्ग है, तो वर्ग जब हटाएंगे तो ये पहुंच जाएगा अंडर रूट में, और अंडर रूट में पाई का तो वर्गमूल नहीं निकल सकता, अंडर रूट पाई और चार का दो हो जाएगा, इसलिए इसका रेशियो अंडर रूट पाई अनुपात दो। तो अंडर रूट पाई अनुपात दो कहीं ना कहीं ये देखिए अंडर रूट पाई अनुपात दो ऑप्शन आपका तीसरा बिल्कुल यहां से मिल रहा है। आप यहां से इसको बहुत ही आसानी से बच्चों लगा सकते हो। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करूं आपके सामने तो अगला प्रश्न आपका थोड़ा सा अलग है, उसमें अलग कोई चीज नहीं, जैसे माइ दो बटे दो की पावर माइनस तीन है, तो आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख सकते हो। जब किसी की पावर माइनस होती है उसे हम नीचे लेके आते हैं हर में तो पॉजिटिव हो जाती है, और दो की पावर तीन का मतलब है दो दूनी चार दूनी आठ, यानी इसको हम पहले एक बटे आठ लिख लेंगे, यानी मैं इसको पहले लिख रहा हूं ये वाला, फिर है ये प्लस, फिर उसके बाद ब्रैकेट की चीजें हल करी जाती हैं, लेकिन ब्रैकेट में अभी हमारे पास जो दिया गया है वो अभी मझिला ब्रैकेट, तो मझिला ब्रैकेट में हम माइनस दो की पावर माइनस तीन है, तो हम इसको जब नीचे लेकर के आएंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस दो की पावर तीन और प्लस, और किसी की पावर जीरो सदैव वन होता है बच्चों, और ये दो की पावर दो नीचे लाओगे तो ये एक बटे चार हमारी हो जाएगी, और वो भी माइनस में एक बटे चार, फिर मंझला ब्रैकेट माइनस तीन और तीन बटे और दो दूनी ये चार। अब आप इसको देखिए सिंपलेस्ट फॉर्म में वन अपान आठ लिख लोगे, प्लस मझिला ब्रैकेट माइनस वन अपान आठ हो जाएगा, और ये प्लस एक बटे चार, एक में से एक बटे चार घटाओगे तो आ जाएगा तीन बटे चार, और ये माइनस तीन बटे चार बचेगा। इन सबको अगर आप हल करते हो तो हल करने पर ये आपको सीधे सीधे मिल जाएगा जीरो। तो यहाँ से आप ऑप्शन जीरो के रूप में चूज कर लीजिएगा। थोड़ा कैलकुलेशन आपको सीखना पड़ेगा।
अब आप देखिए यहाँ पर बहुत आसान है, देखिए three x plus z, three z plus x, x plus y plus z की वैल्यू पूछी जा रही है और थ्री एक्स प्लस वाई की वैल्यू दी है। तो अगर हम तीनों में ये पद जोड़ लें तो ये आ जाएगा चार एक्स प्लस चार वाई और प्लस चार जेड, यानी पहले इसको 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 जोड़ेंगे। अब पंद्रह और तेरह जोड़ोगे अट्ठाईस और आठ, अट्ठाईस और आठ जो भी हमारा बनेगा उसको हम लोग क्या कर लेंगे, लिख लेंगे, यानी ये छत्तीस आएगा। अब आप चार यहाँ से कॉमन कर लीजिए, x plus y plus z बराबर छत्तीस, तो x plus y plus z बराबर छत्तीस बटे चार, चार एक कम चार नवैया छत्तीस, तो यहाँ से आपकी वैल्यू नौ आ जाएगी, जो कि ऑप्शन चौथे में आपको दिख रही है। वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है इसलिए हम थोड़ा सा आपको शॉर्ट करके बताएंगे, आप लोग थोड़ा सा मेरे साथ एक्सरसाइज जरूर कीजिएगा। यदि किसी आयत की लंबाई तीन मीटर बढ़ा दी बढ़ा देने पर और चौड़ाई चार मीटर कम कर देने पर उसका क्षेत्रफल बहत्तर वर्ग मीटर कम हो जाता है तथा लंबाई एक मीटर कम कर दी जाए, चौड़ाई चार मीटर बढ़ा दी जाए तो उसका क्षेत्रफल अट्ठासी वर्ग मीटर बढ़ जाता है, तो आयत की लंबाई और चौड़ाई का अंतर क्या होगा। यहाँ पर आपके सामने देखिए बहुत अच्छा सा प्रश्न है। अगर मैं मान लेता हूँ किसी की लंबाई मान लो, देखिए बच्चे x है, चौड़ाई y है, तो दोनों गुणा कर दो तो ये हो गया क्षेत्रफल। फिर उसने कहा लंबाई को तीन अगर बढ़ा दिया जाए, हमने यहाँ पर बढ़ा लिया है, और चौड़ाई चार कम कर दिया, चार कम कर, जिसके कारण जो क्षेत्रफल है वो बहत्तर कम हो जाता है, तो मैंने बहत्तर यहाँ कम कर देता हूँ। और इससे आप एक समीकरण बनाइएगा जो बच्चों बनेगी four x minus three y equal to साठ। ये थोड़ी सी एक्सरसाइज आपको करना है। दूसरी जो कंडीशन है, करा इसकी लंबाई अगर हम एक मीटर कम कर दें और चौड़ाई अगर हम चार मीटर बढ़ा दें तो जो इसका क्षेत्रफल है एक्स वाई, इसमें अट्ठासी की कमी आ जाती थी, तो हम अट्ठासी इसमें बढ़ा यानी बढ़ जाता तो इसमें जोड़ देंगे, और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगी चार एक्स माइनस वाई बराबर आज बनेगा ये बानवे। अब आप समीकरण एक और दो को जब हल करोगे तो जो यहाँ x की वैल्यू आएगी वो बच्चों आ जाएगी सत्ताईस और y की वैल्यू जो है वो आ जाएगी सोलह। अब ये पूछ रहा था लंबाई चौड़ाई का अंतर, अंतर माने घटाना हो तो जैसे ही आप इसको घटाओगे तो आ जाएगा ग्यारह मीटर। आप इसको नोट कर लीजिए और ये ग्यारह मीटर आपको आराम से हल करिएगा, ये आंसर आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या पांच हो तो प्रत्येक कोण अंतःकोण क्या होगा। तो समबहुभुज के अंतःकोणों का योग का सूत्र होता है टू एन माइनस फोर समकोण यानी नब्बे, यानी जो पांच कोण बनेंगे उनका जोड़ ये होगा जहां पर एन भुजाओं की संख्या है। तो टू इंटू आप चूंकि पांच भुजाएं हैं तो आप यहाँ पांच रख लोगे, माइनस चार इंटू नब्बे, तो ये हो जाएगा पांच दूनी दस, दस में से चार गया छः इंटू नौ, छः नमक चौवन यानी पाँच सौ चालीस। तो प्रत्येक कोण कितने होगा, क्योंकि पाँच सौ चालीस सभी कोण है, पांचों कोण होंगे, इसको पांच से डिवाइड कर दोगे तो निकल आएगा प्रत्येक कोण। तो पांच इक्कम पांच, पांच अट्ठे चालीस, एक सौ आठ डिग्री का प्रत्येक कोण होगा, जो कि ऑप्शन चार में आपको दिखाया गया है। अगला प्रश्न है, एक गांव की जनसंख्या प्रतिवर्ष चार प्रतिशत की दर से कम हो रही है, यदि गांव की वर्तमान जनसंख्या सत्तावन सौ साठ हो तो दो वर्ष पूर्व की जनसंख्या क्या होगी। तो यहाँ पर आपको करना क्या, जैसे आप लोग चक्रवृद्धि ब्याज लगाया करते थे ठीक उसी प्रकार से आपको यहाँ पर करना क्या है, वर्तमान जनसंख्या यानी सूत्र लगाना है। तो वर्तमान जनसंख्या बराबर पूर्व की जनसंख्या मान लीजिए ए थी और वन माइनस चार परसेंट चूंकि कम हो रहा तो यहाँ पर माइनस कर दोगे बटे सौ, कितने वर्ष में, दो वर्ष में। अब आप इसको थोड़ा सा हल कर लोगे, सत्तावन साठ बराबर ए, चार इक्कम चार, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, पच्चीस इक्कम पच्चीस, पच्चीस में से एक चला जाएगा तो आ जाएगा चौबीस बटे पच्चीस का होल स्क्वायर। अब आप इसको ए के लिए हल कर दोगे तो ए बराबर यानी चौबीस को पहाड़ा चौबीस चौबीस एम करके, और आपको इधर पाँच सौ छिहत्तर पच्चीस का पच्चीस से छः सौ पच्चीस जैसे ही हल करोगे इसका ए की वैल्यू आ जाएगी छः हज़ार दो सौ पचास। तो यहाँ से छः हज़ार दो सौ पचास आपका ऑप्शन चौथा वाला मिल जाएगा। चलिए वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, केवल पांच प्रश्न और बचे हैं, उन्हें मैं आपको जल्द ही लेकर के आऊंगा। जय हिंद, वंदे मातरम। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक।